चलिए भाई, सो ये हमारा बेडरूम है जिसका हमें T.V Unit Design करना स्टार्ट करना है। हमने एक कंसेप्ट ले लिया, पिक कर लिया है नेट से। इस टाइप का हमें एक T.V Unit Design करना चाह रहे हैं जिसमें पीछे हमारे लूवर्स आएंगे, उसके ऊपर हम क्या दे रहे हैं, एक स्टोन का एलिमेंट दे रहे हैं जिस पे हम अपना टीवी माउंट कर रहे हैं। ठीक है, ये जो ड्रॉर्स हैं हमारे, हम लोग घर वगैरह में जो देखेंगे देखते हैं हमारे ड्रॉर्स वगैरह कैसे होते हैं, वो वॉल माउंटेड मतलब फ्लोर स्टैंडिंग वाले होते हैं। इनके नीचे लेग्स होते हैं, फ्लोर से फ्लोर पे रख रखे हुए होते हैं। हाई एंड क्लाइंट्स में या रिच क्लाइंट्स में हम लोग जनरली क्या करते हैं, फ्लोट फ्लूट फ्लोटेड टाइप एलिमेंट देते हैं। ये क्या है, फ्लोटेड है। फ्लोटेड का मतलब क्या हुआ, इसमें जो ड्रॉर्स हैं नीचे आपको इनके लेग्स नहीं दिखेंगे, ये वॉल माउंटेड है। पीछे क्या होगा, इनका एक चैनल लगा हुआ होगा वॉल, उस पर सारा लोड इसका आया हुआ होगा। तो इसमें क्या होता है, ये ज़्यादा बेटर रहते हैं। अगर आप देखो क्लीनिंग के लिए आपने सफाई करनी है, नीचे आपका क्लियरेंस, ये जो नीचे का क्लियरेंस है ये हमारा फोर इंचेस का मिनिमम क्लियरेंस होना चाहिए, ताकि आप वहाँ से उसके नीचे से आराम से क्लीनिंग कर सको। जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। लेकिन इसकी हाइट जो होती है वो डिपेंड करता है कि आप टीवी किस लेवल पे देखना चाह रहे हो। हम लोगों के घर में बेड बेड वगैरह का जो हाइट होती है वो जनरली हमारी कितनी होती है, डेढ़ फीट की हाइट स्टैंडर्ड होती है। उसके ऊपर जब हम बैठते हैं तो हमारा आई लेवल बैठने के बाद डेढ़ फीट और ऊपर हो जाता है, तो तीन फीट का हमारा आई लेवल होता है, तीन से फोर फीट के अराउंड। तो जो हमें टीवी भी लगाना चाहिए वो उस इसी लेवल के अप्रॉक्स लगाना चाहिए, ताकि हम लोग को अपनी नेक को बेंड ना करना पड़े देखने के लिए ज़्यादा, और ज़्यादा नीचे भी ना हो जैसे कि झुक के देखना पड़े। तो आई लेवल के उस पर रखने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले चलते हैं, T.V Unit आएगा तो सामने ही हमने अपना एक ऑटोकैड का फ्लोर प्लान लिया है जिनको हमने लास्ट क्लासेस में डेवलप किया था, फर्नीचर लेआउट भी हमने सेटअप कर लिया था। आज इस पर आप T.V Unit Design करने का स्टार्ट करते हैं। तो अगर हम देखेंगे तो डोर तो यहाँ से ओपन हो जाएगा हमारा, ठीक। डोर खुलने के बाद बेड यहाँ पड़ा हुआ है, सामने T.V Unit ही होगा हमारा। T.V Unit में ड्रॉर्स भी आएंगे हमारा, आप जैसे देख सकते हो इसमें नीचे ड्रॉर्स आ रहे हैं। ये जो ड्रॉर्स की डेप्थ है, अगर हम कबर्ड वगैरह देते हैं, वार्डरोब वगैरह होती है, तो उसमें डेप्थ जो होती है हमारी स्टैंडर्ड होता है 450 mm से 600 mm के बीच में, यानी कि डेढ़ फीट से दो फीट के बीच में। लेकिन ये क्या है, टीवी कैबिनेट्स हैं, इनको इतनी ज़्यादा डेप्थ देने की हमें ऐसा कोई कंपल्शन नहीं होती। हम लोग जनरली इसको वन फीट के अप्रॉक्स रखने की कोशिश करते हैं, one feet plus minus three to four inches रखते हैं हम लोग जनरली। कोई सवा फीट, सवा यानी कि फिफ्टीन इंचेस के अप्रॉक्स भी कई बार हमने डिज़ाइन किया जाता है, फिफ्टीन इंचेस से ट्वेल्व इंचेस के अप्रॉक्स में। क्योंकि इसमें क्या होता है, बहुत ज़्यादा हैवी एलिमेंट नहीं डालते हम। क्या रखते हैं हम, डेली के यूसेज, जैसे कि चार्जर्स हो गए, ठीक है, आपकी कुछ बुक्स हो गई, यहाँ जैसे इसके सेटअप बॉक्स वगैरह छुपाने के लिए भी हमें कहीं ना कहीं यूनिट देनी होगी। जैसे हमारा टीवी लगा हुआ है, हम लोग के घर में क्या, क्या यूज़ किया जाता है, या तो स्मार्ट टीवी होगा तो सेटअप बॉक्स लगाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हम लोग जनरली सेटअप बॉक्स का एक अप्रोच लेके चलते ही हैं और उसके साथ साथ टीवी के साथ स्पीकर भी होगा ही होगा, है ना। तो अब वो कहाँ दिया जाना है, तो उसके लिए वो उनके अरेंजमेंट के लिए स्पेसिंग हमें छोड़ के देनी पड़ती है। अच्छा, इसमें अभी एक चीज़ गायब है, टीवी का स्विच कंट्रोल। टीवी में हम लोग जनरली दो स्विचेस देते हैं, एक तो सॉकेट देते हैं जो टीवी के जस्ट पीछे अटैच होता है, उसमें हम टीवी का वायर, सेटअप बॉक्स का वायर कनेक्ट कर देते हैं। स्विच बोर्ड हम लोग क्या करते हैं, यहाँ जो नीचे का बीच का स्पेस आ रहा है या इधर का स्पेस है या साइड के स्पेस में स्विच बोर्ड का कनेक्शन देते हैं, जिससे कि स्विचेस को क्लिक करके आप ऑन ऑफ कर सको। हाँ, सो टीवी में हमारे दो चीज़ें रहेंगी, एक सॉकेट रहेगा जो कि टीवी के जस्ट पीछे होगा, जो कि हाइड अवे होगा, छुप छुप जाएगा, दिखेगा नहीं, और स्विच जो होंगे वो हमें बाहर फ्रंट पे रखने होंगे। अब अगर आपका क्लाइंट स्टोरेज ज़्यादा मांग रहा है तो जैसे मैंने पिछली अप्रोच दिखाई थी आप लोगों को, इस टाइप की रख सकते हैं। ओपन गेमिंग वगैरह में हम इस टाइप की दे सकते हैं, कंसोल टाइप का जैसे डिज़ाइन करना हो तो। बट अभी के लिए जैसे अभी हमने डिसाइड किया हम इस टाइप की अप्रोच से जाएंगे, जिसमें साइड में एक शेल्फ है, इधर आपकी कबर्ड है और ये आपके पीछे लूवर्स लग रहे हैं, इसमें बीच में स्टोन लग रहा है, उसके फिर आपका टीवी आ रहा है। और लूवर्स में और स्टोन के बीच में एक गैप है जिसमें से आप देखोगे तो हमारी लाइट आ रही है। हमें ये सारी चीज़ें ध्यान में रखनी है। अच्छा, अब टीवी लगेगा तो वॉल पे ही, बट वॉल पे डायरेक्ट पेस्टिंग नहीं होगी। पहले वॉल पे क्या आएंगे आप देख सकते हो, यहाँ पे लूवर्स आएंगे। ये लूवर अलग अलग साइज़ के आते हैं। स्टैंडर्ड हमारा 20 mm बाई 20 mm से लेके 40 mm बाई 40 mm तक इनकी रेंज आती है, अलग अलग साइज़ के। इनकी प्रोफाइल होती है लूवर, अगर आप देखोगे, मैं पेंट में दिखाता हूँ, ये इनकी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से होती है, रेक्टेंगुलर बॉक्सेस टाइप के स्ट्रक्चर दिखते हैं हमें, इस टाइप से होते हैं। अब ये लूवर डायरेक्टली वॉल से भी पेस्ट किए जा सकते हैं, या इसके लिए हो सकता है हमने पीछे एक वुड का प्लैंक लगाया हो, उस पर फिर इन लूवर्स को पेस्ट किया हो, ये भी हो सकता है, दोनों चीज़ें हो सकती हैं। वो कंडीशन के हिसाब से वेरी करता है। मान लो कहीं पे हमारे आ, उसका है चांसेस हैं, लीक सीलन के चांसेस हैं। लूवर तो आपके डब्ल्यू पी सी लूवर्स वगैरह होते हैं, एंटी टर्मिक और आपके एंटी फंगल होते हैं, उनमें बारिश पानी वगैरह से सीलन से इतनी जल्दी ख़राब नहीं होते, ठीक है। बट फिर भी अगर आप एक सेफ्टी प्रिकॉशन के लिए चाहते हो तो पीछे की तरफ हम एक H D M R wood भी अलग से दे देते हैं, जिसके ऊपर लूवर का बेस हम माउंट कर देते हैं, वो भी किया जाता है। और कई बार डायरेक्टली इसको वॉल पे भी पेस्ट कर दिया जाता है, ठीक है। अब वॉल हमारी क्या होगी, ब्रिक की होती है, ब्रिक पे पेस्टिंग तो होती नहीं है, तो हमें क्या करना पड़ता है फिर, या तो इनको स्क्रू से भी आजकल आ रहे हैं, स्क्रू से भी इनको हम क्या कर सकते हैं, आ, हाँ सेट कर सकते हैं, बट ज़्यादातर हम लोग क्या करते हैं पेस्टिंग से ही करते हैं। तो पेस्टिंग के लिए हमें पीछे वॉल में एक एच डी एम आर की प्लाई बोर्ड लगाना पड़ता है, उसको फिक्स करना पड़ता है, उसके ऊपर फिर हम ये फिक्स करते हैं। तो अगर हम देखेंगे तो वॉल से बिल्कुल चिपक के नहीं आ सकता ये चीज़, वॉल से गैप होगा। अब हमारा जो मैं इमेज में देख पा रहा हूँ ये स्टैंडर्ड हमारा 20 एम एम बाई 20 एम एम का ग्रूव होगा। ये ये 20 एम एम होगा, अंदर भी ये 20 एम एम क्या होगा, फिर ये गैप जो है ये भी कितने का होगा, 20 एम एम का होगा। उसके बाद इसकी कुछ थिकनेस होगी नीचे बेस की, ठीक है, थिकनेस आपकी 5 एम एम के अप्रॉक्स होगी। तो टोटल वॉल से गैप कितना आ जाएगा हमारा, 25 एम एम, जिसको हम 1 इंचेस कहते हैं। तो हमने क्या किया, अपने कैट प्लान में गए और यहाँ से 1 इंचेस इसको ऑफसेट कर दिया, पूरे को कर दिया। अब शेल्फ हम इस साइड तो नहीं दे सकते, आने आने में ब्लॉक करेगा ना, ओपन यहाँ होना चाहिए, इधर की तरफ शेल्फ देंगे हम। अच्छा, शेल्फ जो हमें देना है ऐसे देंगे कि सामने मिडल में शेल्फ ना है, मिडल में क्या रहे आपका टीवी रहे। टीवी जब हम देते हैं तो एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि शेल्फ और टीवी के बीच में आपका गैप होना चाहिए थोड़ा। वो गैप किस लिए होना चाहिए, मान लो कोई साइड से बैठ के देख रहा है तो शेल्फ उसके ब्लॉकेज ना करे, हाँ, तो इसलिए थोड़ा सा गैप होना चाहिए। अब ये ओपन टाइप शेल्फ दी हुई है इसमें, ठीक है, बट हम लोग क्या कर सकते हैं, हम आ, मैंने आपको डिज़ाइन दिखाए भी थे कुछ इस टाइप के शेल्फ आजकल ज़्यादा ग्लास वाले ट्रेंड में चल रहे हैं, और ग्लास में भी यहाँ पे फ्लूटेड डिज़ाइन चल रहे हैं जैसे मैंने आपको दिखाया भी था, ठीक है। तो हम लोग डिज़ाइन करना इसको स्टार्ट करते हैं। शेल्फ जो देनी है यहाँ पे हम देंगे, टोटल लेंथ मैं पहले चेक करता हूँ कितनी आ रही है भाई, बारह फीट साढ़े चार इंच है। टीवी बेड यूनिट के हम लोग क्या कोशिश करते हैं बिल्कुल मिडल पे हो, तो हमने यहाँ मिडल से लाइन खींच दी, ठीक है। अच्छा, अगर आप ध्यान से देखोगे तो लूवर का तो हमने वन इंचेस का गैप दे दिया, उसके बाद क्या आ रहा है हमारा स्टोन आ रहा है। अब स्टोन में पीछे कोव बना हुआ है, ये देख रहे हैं, ठीक है। मैंने आपको लास्ट क्लास में भी बताया भी था ये कैसा होता है। आपका वॉल आई पीछे की तरफ, इसके ऊपर फिर क्या क्या है आपके एक लेयर आई किसकी, आपके डब्ल्यूपीसी लूवर्स की, उसने गैप कितना ले लिया आपका वन इंच का, 25 mm के अप्रॉक्स आ गया हमारा। इसके बाद जब हम स्टोन लगाएंगे तो स्टोन में हमें एक गैप देना होगा, जिस गैप में हम लाइट लगाएंगे। उस गैप में जब लाइट लगाते हैं तो उसको हम कहते हैं कोव। क्या कहते हैं हम, कोव। तो वो कोव लाइट लगाने के लिए मुझे यहाँ पे स्पेसिंग छोड़नी पड़ेगी, ठीक है। इस कोव की डिटेल मैं आपको जूम करके बता देता हूँ कैसे होती है।
इस टाइप से हम रखते हैं इसको। ये जो गैप होता है ये डिपेंड करता है आप लाइट कितनी थिकनेस की लगा रहे हो। ये भी आपके स्टैंडर्ड साइजेस की आती हैं, twenty M M, twenty five M M, forty M M, इस तरीके से आती है। तो हम लोग जनरली ज़्यादातर ट्वेंटी एम एम का यूज़ करते हैं, ठीक है। स्ट्रिप्स लाइट आती है, मैं दिखा भी देता हूँ आपको किस टाइप से रहती हैं, ठीक है। ये आप देख रहे हैं, ये इस टाइप से आती हैं, इनके अलग अलग साइजेस होते हैं। आप यहाँ पे देखोगे भी तो दिखा रहा है कितना है, पढ़िए। डेप्थ सिक्स एम एम की है, विड्थ अंदर की विड्थ फिफ्टीन एम एम है, आउटर कितना है एटीन एम एम के अप्रॉक्स है। बट ये किस पे लगेगी, इसके लिए हमें गैप कितना चाहिए होगा, यानी कि वन इंच इसका गैप कम से कम इसको लगाने के लिए हमें चाहिए। ये आपका क्या है, एक कवरिंग पे लगी हुई है, ठीक है। जब हम कोव देते हैं तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इस नॉर्मल सी स्ट्रिप को लगा के भी चिप पेस्ट करके उसको डबल साइडेड टेप से उसके ऊपर पेस्ट कर सकते हैं। कोव बनाने का ही फ़ायदा ये होता है, ठीक है। हमें चैनल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, हम डबल साइडेड टेप से चिपका देते हैं। लेकिन डबल साइडेड टेप में क्या रहता है ना कि कुछ टाइम के बाद उसकी अगर टेप की चिपकन खत्म हो गई तो क्या होगा, आपकी स्ट्रिप वहाँ से क्या हो जाएगी, लूज हो जाएगी, होगी नहीं होगी। अब डाउन में हमें ये प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, लेकिन जो अप वाली है उसमें ये चीज़ें हमें देखने को नहीं मिलेंगी, ठीक है। तो आज के टाइम पे हम लोग इसका भी यूज़ करने लगे हैं। जैसे आप ये देख रहे हो, ये एक कवर आ जाता है प्रोफाइल के साथ, उसके कवर कहलाता है। अब ये कॉस्टली बैठेगा, क्यों? क्योंकि इसमें लाइट आपको अलग परचेज करनी होगी, कवर अलग परचेज होगा, फिर दोनों मिलके लगेंगे आपके। कवर को हम क्या करते हैं, इसको स्क्रू से आपका जो बोर्ड होगा उसके अंदर फिक्स कर देंगे, फिर लाइट लगा देंगे, उसके बाद जो इसकी एक कवरिंग है वो इसके ऊपर कवर कर देंगे।
सर इसमें ट्रांसपेरेंस होगी ऊपर वाली कवरिंग।
हाँ, जैसे ये लाइट होती है हमारी ट्रांसल्यूसेंट टाइप से, उस टाइप से रहती है, ठीक है। सो, <clears throat> अब हमें गैप छोड़ना होगा। गैप कितना छोड़ेंगे हम, वन इंच से हम लोग जब छोड़ते हैं गैप तो हम वन इंचेस से अप्रॉक्स वन पॉइंट फाइव इंचेस का गैप छोड़ते हैं, ठीक है। इसकी हाइट की अगर हम बात करें, कोव की हाइट, ये हाइट भी हमारी जो होती है 1.5 इंचेस से 4 इंचेस तक जाती है। जैसे फॉल सीलिंग में भी यही लाइट देते हैं कई बार हम, तो फॉल सीलिंग के लिए हाइट जो डेप्थ रखते हैं हम कोव की वो 4 इंचेस के अप्रॉक्स रखते हैं। यहाँ पे हमारा क्या है, 4 इंचेस की ज़रूरत नहीं होती, हम लोग ज़्यादातर 1.5 इंचेस से 2 इंचेस तक ले लेते हैं फर्नीचर वगैरह में। अब वो इतनी डेप्थ जाहिर सी बात है होनी चाहिए हमारे पास, और हमारे यहाँ पे हमें मिल भी जाएगी इजीली।
ठीक है, तो 1.5 इंचेस का गैप आया। उसके बाद सॉरी 1 इंचेस का गैप आया था, ये डब्ल्यूपीसी लूवर का था। अब जो गैप आएगा वो कितने का आएगा, वापस से मिनिमम 1 इंचेस का गैप तो होगा ही होगा, और अगर हमें वो प्रोफाइल वाला देना है तो 1.5 इंचेस का गैप देना पड़ेगा हमें। ठीक है, तो मैंने अभी के लिए 1 इंचेस का गैप दे दिया। इसकी डेप्थ हम ज़्यादा इसलिए नहीं रखते हैं क्योंकि हम गैपिंग कम की दे रहे हैं यहाँ पे, है ना। अब जब आपको लाइट लगानी होगी तो आप फिंगर ही तो आपकी जाएंगी ना, अगर आपने 4 इंचेस या उससे ज़्यादा दे दिया तो आपके हाथ उसके अंदर नहीं जा पाएगा, इसलिए हम लोग इसकी गैपिंग को कम रखते हैं।
जाएंगे
लेकिन पीओपी में क्या होता है, डेप्थ ज़्यादा होती है हमारे पास, तो हम उसमें इतना रखते हैं कि आराम से हाथ उसके अंदर चला जाए।
जा सकते
तो वहाँ पे हम 4 इंचेस प्लस रखते हैं और यहाँ पे फोर लेस देन 4 इंचेस, यानी कि 1.5 इंचेस से 2 इंचेस, वहाँ तक हमारी फिंगर आराम से जा सकती हैं।
जा सकते
तो हमने कितना रखा अभी, ये गैपिंग रखी है कितनी, 1 इंचेस की। डेप्थ कितनी रखेंगे हम, 1.5 इंचेस के अप्रॉक्स। ठीक है, जनरली कई बार हम स्क्वायर शेप ही बनाते हैं, जैसे 1.5 इंचेस की डेप्थ है तो 1.5 इंचेस की विड्थ भी दे देते हैं। तो आप लोग की मर्जी है, हमारे पास अच्छा कोई प्रॉब्लम तो ऐसा स्पेस में है नहीं, तो मैं 1.5 इंचेस का गैप ले लेता हूँ। ठीक है, इसके बाद क्या लगेगा हमारा, ये स्टोन लगेगा। स्टोन की थिकनेस जो होती है और टाइल की थिकनेस दोनों अलग अलग होती हैं। टाइल्स जो होते हैं उनकी स्टैंडर्ड थिकनेस आती है हमारी 12 mm, जो आपके टू बाई टू के आते हैं। लेकिन आजकल फोर बाई एट के टाइल्स आपने देखे होंगे आ रहे हैं, वो स्टोन पैटर्न पे जो आते हैं हमारे, वो आपके सीमलेस टाइल्स होते हैं, उनकी थिकनेस आपकी 20 mm तक जाती है। ठीक है, तो अगर स्टोन लगाना है तो, तो हमें गैपिंग कितनी की छोड़नी होगी, 20 mm की। स्टोन कैसे लगेगा वो मैंने आपको प्रोसेस कल एक्सप्लेन भी किया था। ठीक है, उसमें क्या होगा, अंदर फास्टनर लगेगा, हुक टाइप से निकलेंगे, उसके ऊपर स्टोन क्या होगा, लॉक करके हाँ आएगा। लेकिन आजकल स्टोन, स्टोन लगाएंगे तो स्टोन क्या है, बहुत ज़्यादा कॉस्टली की बात नहीं, कॉस्टली तो यूवी शीट भी पड़ेगी, जो काम करोगे कॉस्टली तो होगा ही होगा, लेकिन बात कॉस्टली नहीं है। स्टोन क्या है, वेट बहुत ज़्यादा होगा, है ना, और आ, उसमें फिर अलग से पॉलिश करवानी पड़ेगी हमें, तो इसलिए हम लोग क्या यूज़ कर सकते हैं, यूवी शीट का यूज़ कर सकते हैं। यूवी शीट जो होगी वो एक तरीके से प्लाई, जैसे माइका होती है, माइका देखिए सबने, लैमिनेट जो होती है हमारी, उस तरीके की शीट होती है, 5 mm से थिकनेस होती है उसकी, वेरी करती है, 8 mm 10 mm तक जाती है। अब वो पेस्ट करने के लिए मेरे पास पीछे क्या होना चाहिए, बेस होना चाहिए। हमने ये जो बनाया, इसका जो कवरिंग ग्रूव दिया, उसके लिए तो हम क्या करते हैं, जो हमारी वॉल होती है ना, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। सपोज ये हमारी वॉल है, इस पर हम लोग क्या करेंगे, एक मोल्डिंग टाइप की दे देते हैं चारों तरफ।
लकड़ी के मोल्ड दे दिया, डेढ़ इंची का, दो इंची चौड़ा, ठीक है। इसको नेल कील होती है, कील से इसको लॉक कर दिया। अब पीछे हमने इसमें आपको याद होगा तो लूवर लगाए हुए, लूवर के लिए मैंने बताया था पीछे बेस लगाते हैं, ठीक है। वो बेस लगाने के बाद चारों तरफ क्या करते हैं, इस तरीके की टक्कर चला देते हैं चारों तरफ, जैसे आपको ये दिख रही है, ये टक्कर चला दी। अब जो बोर्ड होगा वो क्या होगा, इस टक्कर के ऊपर लाके ऐसे रख देंगे, इसके ऊपर बोर्ड आ जाएगा आपका। तो बोर्ड का साइज होगा वो जाहिर सी बात है इससे क्या होगा, बड़ा होगा।
दोनों दोनों के बीच में स्ट्रिप लाइट।
हाँ, और कितना बड़ा होगा, वही डेढ़ इंची का, एक इंच से दो इंच के, दो इंच के बीच में रखते हैं, यानी कि ट्वेंटी एम एम से आपका फोर्टी एम एम, फिफ्टी एम एम के बीच में रखा जाता है, ताकि आपके फिंगर आराम से उसके अंदर चली जाए। तो यह ये आपका वो हो गया। इसके ऊपर आपका क्या आएगा, स्टोन आएगा। स्टोन आएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन स्टोन नहीं दे रहे हैं तो हम क्या देंगे, यूवी शीट दे रहे हैं, तो मुझे इतने साइज का एक वुडन बोर्ड लगाना पड़ेगा। वो बोर्ड क्या होगा, यूवी शीट को पेस्ट करने के लिए एक बेस का काम करेगा। तो बोर्ड जो होगा वो हमारा हम जनरली सिक्सटीन एम एम से एटीन एम एम का बोर्ड दे देते हैं। जहाँ पे लोडिंग की बात आती है वहाँ पे हम ट्वेंटी एम एम का बोर्ड देते हैं। जैसे आपकी मान लो टेबल बनती है, टेबल पे क्या है ऊपर टॉप पे लोड होगा, तो मैं उसका बोर्ड कितने एम एम का रखूँगा, एटीन से ट्वेंटी एम एम का। लेकिन कई बार ऐसे एलिमेंट होते हैं, जैसे हमारी वार्डरोब है, वार्डरोब में हमारे बैक वाला एलिमेंट है, वो क्या हो गया, वो वॉल से और उसके बीच में सेपरेशन का काम करना है उसका, तो उसकी थिकनेस हम कम की रखते हैं, six M M, eight M M, ten M M, twelve M M, इस तरीके से रखते हैं। जैसे हम डिस्कस कर रहे थे, स्टोन लगेगा या वुड का बोर्ड लगेगा, बोर्ड कितने का लगेगा हमारा, सिक्सटीन एम एम से ट्वेंटी एम एम के बीच में लगेगा, ठीक है। तो मैं ट्वेंटी एम एम वाले कंसीडर करूँगा अभी। तो उसके लिए यहाँ तो हमने गैप दे दिया कोव के लिए, ठीक है। इसके बाद वापस से मैंने ऑफसेट किया इसको, कितना, ट्वेंटी एम एम। अगर आप एटीन एम एम का या सिक्सटीन एम एम का भी लगाओगे, उसके ऊपर आपका माइका चिपकेगा जो कि आपका टू एम एम का होगा, और अगर यूपीवी शीट यूवी शीट लगी तो वो फाइव से एट एम एम की होगी, तो टोटल थिकनेस आपकी फिर क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, ठीक है। हाँ, तो पौन इंची तक चला जाएगा वो, यानी कि ट्वेंटी एम एम। अगर सोलह एम एम का मैं बोर्ड लेता हूँ तब जाएगा वो कितने में, ट्वेंटी एम एम, यानी कि पॉइंट सेवन फाइव इंचेस तक। और अगर मैंने पौन इंची का लिया या अठारह एम एम का लिया तो वो एक इंचेस तक जा सकता है, ठीक है। इसीलिए अब आप देखोगे ना वैल्यूज़ बहुत ज़्यादा स्मॉलर में जा रही हैं, इसीलिए कई आर्किटेक्ट्स वगैरह क्या करते हैं, इंटीरियर के काम के लिए एम एम यूनिट को फॉलो करते हैं। बट हम इंडस्ट्री में हमारा जनरली क्या चलता है, रेसिडेंशियल को वो हाँ इंचेस में ही ले लेके चलते हैं, कॉमर्शियल के लिए लेके चलते हैं। बट यहाँ पे हम इंचेस में ही करते हुए आ रहे हैं तो उसी में रखते हैं। एक प्लान हम बनाएंगे दूसरा, उसको एम एम में बना के देख लेंगे तो आप लोग का कन्फ्यूजन जो होगा वो दूर हो जाएगा। अब मैंने इसको ऑफसेट तो कर दिया, ठीक है, लूवर तो पूरे पे लग रहे थे अब, लेकिन अगर मैं ड्राइंग देखूं तो पीछे क्या आ रहे हैं, ये वार्डरोब आएगी। अब आप खुद बताओ, वार्डरोब आएगी, मैं पीछे लूवर लगाता हूँ वार्डरोब के अंदर तो कोई सेंस बैठेगा? वार्डरोब के पीछे क्या होना चाहिए, एक बेस होना चाहिए, यानी कि एक ज़रूरी नहीं कि बहुत हार्ड हार्ड वुड यूज दें हम हम प्लाई वगैरह जो होती है एच डी एम आर वुड की वो भी यूज़ कर सकते हैं। एच डी एम आर वुड या फिर हम वुड के बोर्ड जाते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं। एच डी एम आर क्या है, एक हमारा एक अलग से स्पेशल मटेरियल है जो कि हम यूज़ करते हैं, जो कि एंटी टर्माइट एंटी फंगल होता है। वो पानी से और आपका उस आ, बाकी सारे एलिमेंट से दीमक नहीं लगता, उसके बाद पानी से ख़राब नहीं होता, स्ट्रेंथ में भी अच्छा होता है। तो इसलिए हम लोग ज़्यादातर उसी का ही यूज़ करते हैं। तो पीछे प्लाई भी उसी की देते हैं जिससे कि दीवार से सीलन आने के चांसेस कम हो, ख़राब नहीं हो वो, ठीक है। तो वो क्या होगा, थिकनेस उसकी क्या होगी, प्लाई की थिकनेस कम होती है भाई, कितनी, आठ एम एम की, दस एम एम की, बारह एम एम की प्लाई लगेगी, ठीक है। तो हम इतने की प्लाई बोर्ड देंगे। तो मैंने क्या किया, अच्छा पहले थिकनेस ले लेते हैं हम। थिकनेस मैंने बताया था आपको, हम नीचे इसकी थिकनेस कितनी रख रहे हैं, फिफ्टीन इंचेस के अप्रॉक्स रख रहे हैं। तो मैंने फिफ्टीन इंचेस इसको आगे ऑफसेट कर दिया। अब यहाँ से सेंटर हमने यहाँ लिया था टीवी के लिए। टीवी किस साइज़ का लगेगा हमारा, टीवी के अलग अलग साइज़ आते हैं। ये टीवी जो है ये थोड़ा सा बड़ा टीवी है, फिफ्टी से सिक्सटी इंचेस का टीवी होगा ये। अब हमारा जो रूम है उसके हिसाब से हम टीवी देते हैं। जैसे ये रूम की वॉल बड़ी है, इसमें मैं छोटा टीवी लगा दूँ बाईस इंची का तो बहुत क्या होगा, ख़राब लगेगा, ठीक है। टीवी का साइज़ होता है वो डिपेंड ये भी करता है कि कितनी डेप्थ से देख रहे हैं हम, कितनी डेप्थ है आप देखो, टेन फीट, टेन फीट प्लस है। ऐसे में टीवी का साइज़ आप मिनिमम थर्टी टू इंचेस का दोगे मिनिमम, और अगर आप दे प्रॉपर देंगे तो फोर्टी टू से फोर्टी फिफ्टी इंचेस का एक टीवी यहाँ पे दिया जाएगा अगर हमें प्रॉपर देना है तो। मैं फोर्टी थ्री इंचेस का टीवी लेके चलता हूँ, आजकल वही ज़्यादा चल रहे हैं। तो फोर्टी थ्री इंचेस जो होता है ये टीवी का एक्चुअल में डायगोनल साइज़ होता है, ठीक है। तो फोर्टी थ्री इंचेस का टीवी का साइज़ क्या होगा वो आप देख लो। मैंने डी ए एल चेक किया, फर्स्ट पॉइंट यहाँ दिया, सेकंड यहाँ दिया, कितना आ रहा है आप देखो, थ्री फीट सिक्स इंचेस कितना हुआ, यानी कि
छत्तीस इंच छत्तीस और बारह बयालीस।
बयालीस
thirty six plus six forty two inches का हो गया हमारा, ठीक है।
बयालीस।
फोर्टी टू इंचेस का टीवी अगर हमें देना है तो उसकी लेंथ कितनी है और हाइट कितनी है, यानी कि कितने, बाईस इंची का, ठीक है। अब जब हम टॉप व्यू से देखेंगे तो हमें ये रेक्टेंगल के साइज ही तो छोड़ने होंगे ना, टॉप व्यू बनाएंगे या फ्रंट व्यू बनाएंगे, है ना।
किसका?
अभी हम टॉप व्यू बना रहे हैं तो टोटल लेंथ कितनी इसकी दिखा रहा है इसकी, तीन फीट। तीन फीट का मतलब डेढ़ फीट लेफ्ट और डेढ़ फीट राइट।
राइट
अब तीन फीट का टीवी इसमें छोटा लगेगा तो मैं इसका टीवी और थोड़ा सा बड़ा कर रहा हूँ। मैं सिक्सटी इंचेस का टीवी डाल रहा हूँ, ये मास्टर बेडरूम बना रहे हैं हम, सिक्सटी इंचेस का डाल रहे हैं। सिक्सटी इंचेस का मतलब फोर फीट कितना हो गया हमारा, twelve four the
अड़तालीस।
फिफ्टी टू इंच होगा
forty, forty eight plus
चौवन चौवन होगा।
fifty four चौवन इंच।
चौवन इंच। तो पचास इंची करना है तो थोड़ा सा कम करना पड़ेगा और साठ इंची करना है तो थोड़ा और बढ़ाना पड़ेगा।
बढ़ा
पचास इंची रखते हैं, पचास इंची भी बहुत होगा हमारे लिए आ, रूम में रखने के लिए।
सो टीवी का कोई स्टैंडर्ड साइज़ होता होगा
स्टैंडर्ड साइज़ होता है, आप गूगल से जाके स्टैंडर्ड साइज़ भी देख सकते हो। हर कंपनी अलग अलग साइज़ के टीवी सेटअप करती है ना। फिफ्टी इंचेस टीवी डायमेंशन, ठीक है। आप देखो यहाँ पे कितना आ रहा है, फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव इंचेस की लेंथ है और हाइट कितनी है, ट्वेंटी फाइव इंचेस की हाइट है, ठीक है। फिफ्टी इंचेस वाले टीवी की लेंथ यहाँ दिखा रहा है कितना है, फोर्टी थ्री पॉइंट समथिंग दिखा रहा है इंचेस में लेंथ है, और हाइट दिखा रहा है कितनी, ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव इंचेस, ठीक है।
ट्वेंटी।
ट्वेंटी फाइव दिखा रहा था, हमारे ट्वेंटी फोर आ रहा है, टू फीट आ रहा है ना, वन इंचेस इसका बढ़ा दिया, ठीक है।
जी।
और ये कितने दिखा रहा था,
ये अड़तालीस उनचास पॉइंट कुछ।
फोर्टी थ्री पॉइंट फोर्टी फोर मान लिया हम, फोर्टी फोर इंचेस। फोर्टी फोर इंचेस का मतलब कितना हो गया,
बारह फीट तीन फीट तीन फीट आठ इंच।
तीन फीट दो इंचेस इसका कम कर दिया, ठीक है। आ गया थोड़ा बहुत अप्रॉक्स फोर्टी। तो हमें साइज़ वैल्यू गूगल से भी हम देख सकते हैं। तो हमारी लेंथ कितनी आ गई इसकी, तीन फीट दस इंच। तो तीन फीट
सर ये डेप्थ पे डिपेंड करेगा बेड
ये आपके
वॉल पे कितनी बड़ी वॉल है, बड़ी वॉल है तब तभी तो बड़ा लगाएंगे ना।
रूम पे
रूम का साइज़ क्या है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, कितनी डेप्थ से भी देख रहे हैं। रूम में इतनी बड़ी, मान लो अब वॉल मेरे पास बहुत छोटी सी है, अब उसमें मैं मैं कहूँगा आपसे कि साठ इंच का टीवी तो नहीं दे सकते, छोटी सी वॉल है, है ना। अब वॉल इसमें तो क्या है, अच्छा खासी बड़ी वॉल है, बारह फीट की है, तो इसका अगर छोटा टीवी दूंगा तो इसका लुक क्या हो जाएगा, ख़राब लगेगा फिर वो, इसलिए हमने बड़ा टीवी रखा है इसमें।
और
तो थ्री फीट टेन इंचेस था, तो यानी कि थ्री फीट का हाफ कितना हो गया, थ्री फीट यानी कि thirty six inches plus ten inches forty six inches, forty six को हाफ कर देते हैं ट्वेंटी थ्री, तो मैंने ट्वेंटी थ्री इसको दोनों तरफ ऑफसेट कर दिया, हो गए। अच्छा टीवी तो इसके आगे ही लगेगा, पीछे तो लगेगा नहीं। आगे भी टीवी बिल्कुल वॉल पे चिपक के नहीं आता, एक गैपिंग आती है, उसका हुक आता है, हाँ उसका चैनल आता है, चैनल पे माउंट होता है। तो हमने यहाँ से वापस से एक इंच से डेढ़ इंच का आप गैप ले लो, एक इंच का मैंने गैप ले लिया टीवी के लिए। अब टीवी से पीछे तो नहीं जाएगा ना, तो पीछे वाले को ट्रिम कर दिया, यहाँ पे भी ट्रिम कर दिया। टीवी की थिकनेस कितनी होगी, आजकल स्लिम टीवी चल रहे हैं, ठीक है, थ्री इंचेस से ज़्यादा टीवी की थिकनेस नहीं होती। टू पॉइंट फाइव इंचेस मैंने इसको ऑफसेट कर दिया, मतलब होती भी है लेकिन आजकल जो टीवी चल रहे हैं उनमें बहुत कम स्मार्ट टीवी जितने भी आ रहे हैं ना, आप देखोगे तो बहुत कम स्लिम टीवी होते हैं। तो मैंने इसको 2.5 इंचेस पे ऑफसेट कर दिया, आगे कर दिया। इससे आगे तो टीवी नहीं गया होगा, इनको ट्रिम कर दिया हमने। अच्छा अब टीवी में बेज आगे की शीट तो और ज़्यादा क्या होती है, थिन होती है, तो पॉइंट फाइव मैंने अंदर ऑफसेट कर दिया इसको, ठीक है। और साइड से नाइन नाइन इंचेस साइड से अंदर कर दिया। इसी टाइप से होगा टीवी कुछ हमारा।
ठीक है, ठीक है। और इसको आप क्या कर लो,
ब्लॉक में करना
TV 50 inches, select object पे गए, ब्लॉक बन गए। वार्डरोब इसके आगे ही दे सकते हैं। इसके बाद का डिस्टेंस कितना बच रहा है अब यहाँ देखो, पहले 5 फीट है, 5 फीट में हम एक काम करते हैं, ज़्यादा बड़े तो एलिमेंट हमें देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो हम डेढ़ डेढ़ फीट के दो दे सकते हैं या दो दो फीट के दो दे सकते हैं, ठीक है। यानी कि पूरा डिस्टेंस नहीं कवर करेंगे, ठीक है। तो डेढ़ फीट के दो भी आप रखोगे तो भी आपका काम चल जाएगा। तो मैंने यहाँ से डेढ़ फीट के दो के लिए 18 इंचेस का गैप ये लिया, 18 इंचेस का गैप फिर से ले लिया। इसके बाद ये गैप कितना बच गया भाई हमारा? तो अगर कोई यहाँ से भी बैठ, मान लिया चेयर रखी हुई है यहाँ पे, कोई बैठ के अपने टीवी देख रहा है तो उसको भी आराम से विजिबिलिटी होगी। इसके आगे तो लेके जाने की ज़रूरत नहीं है, आगे लेके जाएंगे तो हमारे विजन को क्या करेगा, वो ब्लॉक करेगा। मैंने इन सब को ट्रिम किया,
सर पीछे वाला तो रहेगा ना ये?
पीछे वाला बोर्ड रहेगा तो आधी इंची का बोर्ड लगाना भी बहुत होगा,
हाँ। हाँ जी।
है ना। इतनी थिकनेस के बराबर देने की कोई ज़रूरत तो है नहीं, है ना।
हम्म।
तो इसलिए अलग कर दिया। अच्छा, ऐसे ही गैप इधर से भी आएगा। अब इधर भी वैसे तो जनरली हम लोग क्या करते हैं, आ, दोनों तरफ सपोर्ट के लिए दे देते हैं, बट हम इधर की भी वॉल आ रही है आपकी, वॉल आ रही है तो इधर की तरफ भी हम क्या कर सकते हैं, बोर्ड ना देके प्लाई बोर्ड प्लाई दे सकते हैं।
जी सर।
तो वो हमने 12 एम एम की प्लाई यहाँ दे दी। बट इसकी, इससे क्या होगा, इसके सामने की टक्कर क्या होगी फिर वो
जी।
बारह एम एम की बिल्कुल मालूम बारीक सी होगी, नहीं पता चलेगी। तो हम एक काम कर रहे हैं, यहाँ पे बारह एम एम की जगह बोर्ड दे रहे हैं अपना पिछहत्तर एम एम का इधर से, और इन दोनों के बीच में भी पिछहत्तर एम एम का बोर्ड लगा होगा। तो अंदर जो स्पेस बचेगा ये कितना बचा,
एक फीट पाँच इंच।
बचना चाहिए था डेढ़ फीट, है ना, कम से कम डेढ़ फीट का तो साइज होना चाहिए था। तो हमने क्या करना पड़ेगा, इसको और आगे ऑफसेट करना पड़ेगा, तभी तो अंदर का क्लियरेंस हमें डेढ़ फीट मिलेगा।
डेढ़ फीट
ऐसी अब इधर की तरफ भी क्लियरेंस कितना मिल रहा है, कम है, one point five point seven five inch, तो इसका भी बोर्ड आएगा।
चार इंच।
इसको तो सपोर्ट नहीं है, इसको तो हैवी देना पड़ेगा हमें। अच्छा, अब अंदर का जो स्पेस बचा वो कितना बचा इसके लिए, ठीक है, तो इसको क्या करना होगा, हमें बढ़ाना होगा। कितना बढ़ाना है वो चीज़ हमें समझ में नहीं आ रही, तो मैंने क्या किया, 18 इंचेस का गैप अंदर वाला चाहिए, एक लाइन खींच दी, स्ट्रेच कमांड पे गए, यहाँ से सेलेक्ट किया, एंटर किया, इस पॉइंट से उठा के यहाँ तक खींच दिया, 18 इंचेस का गैप अंदर आ गया, दो एलिमेंट आ गए हमारे, ठीक है। तो ये हमारी वार्डरोब का सेगमेंट शेल्फ का तैयार हो गया हमारा। अच्छा, अब इसके बाद स्टोन पूरे पे देना है या नहीं देना, आगे से स्पेसिंग छोड़नी है, कुछ लूवर वगैरह का प्रोविजन दे देंगे। तो स्टोन को मैं सिमेट्रिक रखने की कोशिश करूंगा। यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है,
एक फीट दस इंच।
एक फीट दस इंच है, तो एक फीट दस इंच मैंने एक लाइन खींची, ऑफसेट कर दिया। अब लूवर तो पीछे पूरे चलेंगे, स्टोन को क्या कर देंगे हम, कट कर देंगे।
हाँ।
स्टोन में कोव भी आएगी, तो कोव के लिए
फोर से थोड़ा आगे रहेगा।
1.5 इंच
अंदर।
अंदर कर दिया, इसी तरीके से रहेगा। ये कोव आ गया आपका। अच्छा, एक चीज़ गड़बड़ी हो गई हमारे में, हम, आप देखोगे तो यहाँ से भी गैप आ रहा है और इसकी भी कोव आ रही है, है ना।
हाँ।
तो मैं गैप को कम रखूँगा, और एक फीट दस इंच था, कितना था ये,
एक फीट दस इंच।
यस सर एक
दस इंच था, मैं इसको एक फीट रखता हूँ खाली, और इसको स्ट्रेच करके
एक फीट पाँच इंच है।
ये तैयार हो गया। ये क्या आ गया हमारा कोव, इसके बाद ऊपर बोर्ड आ गया, पीछे लूअर आ गए, टॉप व्यू से हमारा ये रेडी हो गया। अब आप चाहो तो शेल्फ यहाँ तक ही दे सकते हो, या जैसे मैंने आपको दिखाया भी था, मैंने यहाँ क्या किया, थोड़ा सा स्पेस छोड़ दिया, नीचे जो हमारा वो आता स्कर्टिंग आती है उसको आगे तक लेके एक बेस प्लेटफॉर्म बना दिया, वहाँ पे हमने एक शो पीस लटका दिया। आप यहाँ से लाइट लटका सकते हो ऊपर से नीचे। मैंने यहाँ पे प्लांटर रख दिया, प्लांटर भी अच्छा लगता है आजकल रखा हुआ, तो आपकी चॉइस है आप क्या रखना चाह रहे हो। जैसे लिविंग रूम में तो वो चल जाता है, लेकिन ये बेडरूम है, बेडरूम में प्लांटर
बेहतर है।
जी
नहीं चलेगा।
नहीं सर, कोई एक यूनिक चीज़ रख
हाँ
सर पेंटिंग रख
सकते हैं ना वहाँ पे,
हाँ, पेंट
सकते हैं।
स्कल्पचर जैसे,
स्कल्पचर रख सकते हो आप, पेंडेंट लाइट होती है वो लटका सकते हो। तो वही जैसे मैंने बताया आप, और आप खाली छोड़ के एक आर्टिफिशियल प्लांट भी रखोगे तो भी वो क्या होगा,
जैसे कि आपसे जान एंटर करने पे वो टक्कर बन सकता है ना, इसलिए।
हाँ उसको कम कर देगा वो, करेक्ट, इसीलिए थोड़ा सा स्पेसिंग भी आ जाएगी हमारे पास, ठीक है। तो वो उस टाइप से देख सकते हो आप। अच्छा, अब जो ड्रॉर आएंगे हमारे वो तो पूरे आएंगे। ये हमने अभी क्या सेट किया, इसका टॉप व्यू सेट किया। अब मैंने, मुझे पहले ये बताओ कि टॉप व्यू आप सबके समझ में आया, इतना ही रखना है या इसका एलिवेशन तैयार करें अभी?
हाँ। नहीं, अभी नहीं रखना सर, कल हम लोग तैयार करके आएंगे फिर उसके बाद ज़्यादा हो जाएगा।
ठीक, आपको ये तैयार हो गया। इसी तरीके से एक वार्डरोब इधर देनी है, कुछ नहीं करना, जैसे ये था वैसे ही रहेगा। पहले पीछे प्लाई आएगी, फिर हाँ आधी इंची की इधर की तरफ भी प्लाई लगेगी आधी इंची की, इधर की तरफ का बोर्ड लगेगा 0.75 इंच का, क्योंकि सपोर्ट नहीं है। ठीक, ये विड्थ आपको फिनिश्ड दो फीट की रखनी होगी ये।
आउटर टू आउटर या इनर?
हाँ जी,
इनर
इनर जो होगा वो जाहिर सी बात है दो फीट से कम बचेगा।
Yes sir. ऐसा भी तो कर सकते हैं सर कि ये वॉशरूम वाला जो वॉल है इसके ऊपर वार्डरोब दे देंगे।
हाँ जी,
वो तो ऑलरेडी है ही।
यहाँ पे
हाँ, यहाँ पे और उसका जो गेट खुलेगा वो ठीक है, वार्डरोब वाला जो गेट खुलेगा तो वो ठीक कवर हो जाएगा उसमें।
वो गेट आप यहाँ पे इसके कर सकते हो, फिर आपको यहाँ पे वॉशरूम की एंट्री किधर से दोगे?
वॉशरूम के एंट्री सर वार्डरोब का जो देंगे ना, पूरा का पूरा वार्डरोब दे देंगे, लेकिन वो जो ठीक है वॉशरूम का गेट का जो पोर्शन है ना उसको भी कवर कर देंगे। वो खोलेंगे तो वो वार्डरोब से अंदर जा चला जाएगा।
कैसे जाएगा वो? रूम के लिए चौखट लगेगी, फ्रेम लगाना पड़ेगा ना।
हाँ।
वार्डरोब के पीछे कोई सपोर्ट होगा नहीं, फ्रेम किस पर टिकेगा,
हम्म,
है ना। ठीक है, एक यहाँ पे अलग से वार्डरोब दे दो आप। अब यहाँ स्पेस कम बच रहा है।
तो यहाँ पे सिंगल सेल लेंगे सिंगल सेल
हम्म,
एक
मतलब जैसे कि एक ही हुआ ना वो।
अब देखो मैं वार्डरोब यहाँ देता हूँ। अग वार्डरोब आपकी दो टाइप से होती है, एक स्लाइडर होती है, एक आपकी हिंज सपोर्ट होता है।
हाँ।
स्लाइडर में हम उसको स्लाइड करते हैं। अब स्लाइड करेंगे अगर हम, ये कितनी विड्थ है, मैं अभी वही विड्थ ही देख रहा था, यहाँ कितनी विड्थ है,
तीन फुट छः इंच मतलब साढ़े तीन साढ़े तीन फुट हमें क्लियरेंस मिलेगी।
साढ़े तीन फीट है, है ना, साढ़े तीन फीट की क्लियरेंस मिलेगी, करेक्ट। यहाँ विड्थ कितनी है,
डेढ़ फुट।
डेढ़ फीट। ये बेड बड़ा पड़ा हुआ है, ठीक है।
हल्का सा और उधर उधर रख सकते हैं सर ये। उसको डिलीट कर
साढ़े तीन फीट में हम स्लाइडर बनाने में प्रॉब्लम रहेगी हमें, बना तो सकते हैं लेकिन साढ़े तीन फीट का मतलब क्या हो गया कि जो आपके चैनल है ना वो डेढ़ फीट का है,
चैनल
डेढ़ फीट वाला।
वो अच्छा रहेगा नहीं, तो हमें ओपनिंग वाली ही रखनी पड़ेगी फिर।
नहीं सही है।
कोई नहीं, ओपनिंग वाली चल चला देंगे, ठीक है। तो ओपनिंग वाली बना देंगे, एक पूरी कैबिनेट दो डोर से ओपनिंग वाली रखेंगे। यहाँ पे स्लाइडर बनाएंगे हम, ठीक है। इसकी विड्थ आप डेढ़ फीट पे फिनिश रखो, डेढ़ फीट से ज़्यादा मत निकालो, क्योंकि खुलेगा ना तो बिल्कुल एंड पे आएगा तो फिर प्रॉब्लम रहेगी। डेढ़ फीट रखो आप, ठीक है। बस, तो इसकी वार्डरोब बना के लेके आएंगे। ये T.V Unit मैंने इस तरीके से आपको डिज़ाइन करके साइजेस बताए हैं। आप अगर गूगल पे जाके या पिंटरेस्ट पे आके कोई आपको दूसरी इमेज अच्छी लग रही है, आप उसके साइज़ ले लीजिएगा। हाइट के साइज़ मैं कल की क्लास में बताऊंगा।
उसके साइज़ के अकॉर्डिंग बना।
हाँ, हाइट का जो साइज़ है, जैसे कि अगर आप ये देखोगे ना, अभी पूरी नहीं हुई, इसके हाइट वाली जो वैल्यूज़ हैं वो हम कल की क्लास में डिस्कस करेंगे, आज के नहीं।
हम्म।
हाँ ठीक है।